Hello everyone, आज इस वीडियो में हम interrogative pronouns के बारे में study करेंगे, जिसे हिंदी में प्रश्ण वाचक सर्वनाम कहते हैं, तो चलिए start करते हैं इस वीडियो को, पहले जानेंगे interrogative pronouns क्या होता है, उसका definition, pronouns which are used for asking questions are called interrogative pronouns, ऐसे सर्वनाम जिनका use question पूछने के लिए किया जाता है, उन्हें हम प्रश्ण वाचक सर्वनाम कहते हैं, example, who, whom, what, which, etc. अब कुछ example भी देखते हैं, who is your best friend, आपका सबसे अच्छा मित्र या आपका best friend कौन है, who were you talking about, आप किसके बारे में बात कर रहे थे, next, to whom did you inform, आपने किसे सुचित किया या आपने किसे inform किया, next, which is the largest, sorry, which is the world's largest city, विश्व का सबसे बड़ा सहर कौन सा है, next, what are you looking for, आप क्या ढूंड रहे हैं, तो ये क्या हुआ, who, फिर याँ पे who, whom, which, what, इन सारे words से हम क्या कर रहे हैं, question पूछ रहे हैं, तो ये हमारा क्या हो गया, interrogative pronouns, यानि ऐसे सर्वना, जिनका use, हम question पूछने के लिए करते हैं, उन्हें हम interrogative pronouns कहते हैं, अग, I hope आपको interrogative pronouns अच्छे से समझ आ गया होगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले, thank you for watching this video,